नमस्ते मित्रों, जोहार। मैं गंगा महतो खोपोली से आप सबों के बीच में आज एक नई वीडियो के साथ उपस्थित हूँ फिर से, क्योंकि मैंने पहले ही कहा हुआ था कि अब भी एक वीडियो का सीरीज चलेगा जिसमें वीडियो के दो पार्ट आ चुके हैं। दोनों पार्ट में आप लोगों ने बहुत ज़्यादा हमें रिएक्शंस दिए हैं, प्यार दिए हैं, और भी आगे के वीडियो के लिए आप लोगों ने बोला हुआ कि ये वीडियो की सीरीज आनी बंद नहीं होनी चाहिए। इसी सिलसिले में आज एक वीडियो के साथ उसकी कड़ी में, उसके अगले भाग के रूप में आप लोगों के बीच पुनः उपस्थित हूँ। पिछले वीडियोज में जो कमेंट्स आए थे, लोगों के जो प्रश्न थे, ऐसे प्रश्न केवल आज से ही नहीं पूछे जा रहे हैं। मुझे एकदम एज एक्सपेक्टेड जो चीज़ था कि ऐसे ऐसे प्रश्न आने हैं, और जैसा सोचा वैसे ही प्रश्न भी आ रहे हैं, उत्तर भी उसी प्रकार से पहले भी थे। अब मैं थोड़ा और भी तरीके से और भी खोजबीन करके और, और भी कुछ रिसोर्सों को खंगाल के आप लोगों के बीच में आज फिर लाया हूँ। आप लोगों को बहुत सारे प्रश्नों के उत्तर मिलेंगे। जो विरोधी खेमे के जो लोग हैं उनको भी आज कुछ कुछ नवीन जानकारियाँ मिलेगी। बने रहिएगा। वीडियो फिर आज कितनी लंबी होगी मैं ये कह नहीं सकता हूँ। वीडियोज में आए कमेंट एकदम नॉर्मल से हैं, और ऐसे कमेंट्स और ऐसे प्रश्न यूट्यूब ही नहीं फेसबुक और ट्विटर में कुछ ज़्यादा ही घमासान छिड़ा रहता है। ऐसे प्रश्न केवल आज से ही नहीं, जबकि मैं इस मुद्दे पे ज़्यादा जो गहमा गहमी चर्चा होती थी, चूँकि पहले पेपर का ज़माना था, प्रिंट मीडिया का ज़माना था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का या, और अब चूँकि सोशल मीडिया का ज़माना है तो सोशल प्लेटफॉर्म पे वे ऑफ एक्सप्रेशन का जो दायरा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। ऐसे प्रश्न मैं जब से देख रहा हूँ सोलह सत्रह से लेके अभी तक वही रिपीटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये क्यों नहीं करते, ये करना पड़ेगा, ये होता है आप लोगों में, ये नहीं होता है, आप लोग कैसे आदिवासी बन जाएंगे, कैसे ट्राइबल की अर्हता को पूरा करेंगे। तो ऐसे बेतुके सवाल और बड़े बेसलेस सवाल, आधारहीन सवाल पूछे जाते हैं हम लोगों से। मैं अब चाहूँगा कि उन्हीं आधारहीनों सवालों को लेके जितना ज़्यादा ये लोग हाय तोबा मचाते हैं, उन्हीं चीज़ों को मैं आज यहाँ पूरे प्रमाण के साथ में और एक भा, पूरे भारत के सिनारियों में आप लोगों के बीच में इसको रखूँगा। आगे देखते जाइए इनके प्रश्न का लेवल क्या-क्या होता है। ऐसा नहीं, मैं डिप्लोमेटिक जवाब देने वाला नहीं हूँ। जितने भी जवाब हैं उसके रेफरेंस के तौर पे सरकारी वेबसाइट्स हैं। कि ऐसा नहीं कि कोई आदमी ने लिख दिया और हमने उसको कोट कर रहा है। स्टेट्स के और विशेषकर केंद्र के जो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का जो लेटर है, उनके जो अपने डॉक्यूमेंट्स है उन्हीं को मैं रेफर करूंगा, एकदम ऑफिशियल। आप उनको कंपेयर करिएगा, फिर अपनी बातों को बोलने के पहले सोचिएगा ज़रूर। सबसे पहला जो ये लोग बात उठाता है कि आदिवासी पैदा किया नहीं जा सकता, ये पैदाइशी होते हैं। ये कुड़मी के रेफरेंस से बोलते हैं कि ये आदिवासी बनना चाहते हैं, इसलिए ऐसे ऐसे हथगंडे कर रहे हैं, मनगढ़ंत कहानियाँ बना रहे हैं, पता नहीं ऐसे लगा के और भी कुछ अच्छे से एकदम जो मन को झंकृत कर देते हैं, ऐसे शब्द बाणों का प्रयोग किया जाता है। तो इनका कहना है कि आदिवासी पैदा किया नहीं जा सकता, आदिवासी पैदाइशी होते हैं। चलिए, मैं आपके सामने राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के द्वारा अधोहस्ताक्षरित जो लेटर है, उस वक़्त के 2017 में जो राष्ट्रीय जनजाति अनुसूचित आयोग के जो अध्यक्ष थे नंद कुमार साय, उन्होंने वो पूरा ब्यौरा लिखा हुआ है और 17 की ही है, ज़्यादा दिन पहले का नहीं है, 5 साल पहले की बात है। और 5 साल से पहले से कुड़मी लोग का जो आप सुन पा रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, कुछ आप लोगों के बीच में ज़्यादा पहुंच रही है ऐसे वीडियोज़ और रिएक्शंस पढ़ने सुनने को मिल रहे हैं। वो 17 का मैं आपको कुछ बताता हूँ डेटा, आपको केवल डाटा बता रहा हूँ। अब चूँकि केंद्र सरकार का डाटा है, ये आप और हम नहीं कह सकते, ये फेब्रिकेटेड है। और आप जो ये बोल देते हैं मनगढ़ंत कहानियाँ बना देते हैं, यार you can check, आप क्रॉस वेरीफाई करिए ना। मैं जो बातें बोलता हूँ बेसलेस बातें नहीं बोलता हूँ, प्रमाण के साथ बोलता हूँ। उन प्रमाणों को आपको लगता डाउट है, संदेह है, तो आप खुद वेरिफिकेशन करिए ना। मनगढ़ंत बातें क्या होती, जब उसका कहीं भी और छोर का पता नहीं चलता है और लगता है भाई किसी आदमी के दिमाग की उपज है, तब आप कह सकते हो ना कि मनगढ़ंत कहानियाँ हैं। आप क्रॉस वेरिफिकेशन करिए। तो मैं उनका डाटा आपके बीच में रख रहा हूँ। भारत जब आज़ाद हुआ, 1950 में संविधान बन के तैयार हो गया, 1950 की तो बात होती है। तो 1950 में जब जनजातियों की लिस्ट तैयार होती है तो आपको पता है संख्या कितनी होती है?
ट्राइब्स की संख्या पूरे भारत भर में कितनी होती है? देखिए, मैं आपके सामने डिस्प्ले होगा, फुल स्क्रीन भी कर देता तो आपको अच्छे से आपको दिखाई पड़े। 1950 में 212 ट्राइबल ग्रुप थे। कितने? 212। तो भारतीय संविधान में इन 212 में जिनको जगह दे दिया गया, क्या वे वही केवल जनजाति रहे? क्या केवल वही पैदाइशी आदिवासी रहे? आपके कथनानुसार, अगर आपके कथनानुसार को माने तो भाई 212 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए था, यही ना, क्योंकि पैदा तो किया नहीं जा सकता, बनाया नहीं जा सकता। तो फिर अभी जो लिस्ट है और 1950 का जो लिस्ट था उसमें कोई अंतर तो नहीं होना चाहिए था। गौर से देखिए, लिखे हुए चीज़ को मैं पुनः आपके सामने पढ़ के बता रहा हूँ। 1950 में 212 ट्राइब्स थे। इसमें घटने या बढ़ने का सवाल है या नहीं है? घटने का तो सवाल नहीं है, बढ़ा बहुत रैपिडली है। बढ़ने वाले कौन है और बढ़ने का जो डेटा है मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं। 1950 में 212, बढ़ के देखिए उन्नीस सौ चौरानवे में कितने हो जाते हैं? 461। इनका डिफरेंस निकालिए कितना हो रहा है, दो सौ उनचास, मतलब ढाई सौ, ढाई सौ ट्राइबल समूह जनजाति लिस्ट में शामिल हुए या आप कहे कि आदिवासी बने। कितने सालों में? समय काल भी देखिए, 50 से 94 कितने, यानी 40 सालों में ये जो फिगर था आपका 212 से अब देखिए 250 ऊपर चला गया, द डबल से भी ज़्यादा फिगर हो गया 40 सालों में। तो ये उन्नीस सौ चौरानवे तक में ट्राइब्स की संख्या बढ़ के कितनी हो गई? 461। ये लोग कहाँ से आया, इनको किसने पैदा किया? टपक पड़े कि आदिवासी तो भैया जो संविधान ने बना दिया उसको तो होना चाहिए था, ये कहाँ से आ पड़े? आप कहिएगा कि इसको पैदा कौन किया, इसके पप्पा कौन है? ये जो शामिल हुए, इससे पहले भारतीय संविधान में इनको कौन से कैटेगरी में रखा गया था?
रिसर्च का विषय है आपका, करिए कि इतने जो समूह हैं ये पहले कहाँ थे, कौन से कैटेगरी में थे और इन्हें ट्राइब की कैटेगरी में क्यों डाला गया। छूट गए थे, गलती हो गई थी, सुधार किया गया या क्या किया गया। और उन्नीस सौ चौरानवे में अब यही मत रुकिए, चार सौ इकसठ दो हज़ार ग्यारह के बाद जनगणना जो हुई और अभी तक में इधर का जो समय काल हो जाता करीब तीस साल तो हो ही गया, 94 से अभी 2022 हो गया, 28 साल के दौरान भी और कितने ऐड हुए हैं आप इनका डाटा चेक करिए। अभी का डाटा है कि 700 प्लस नोटिफाइड ट्राइब आर्टिकल 342 के अंतर्गत भारतीय गणराज्य में अनुसूचित जनजाति के लिस्ट में शामिल है। अगर प्रेसिडेंशियल ऑर्डर को माना जाए तो ये संख्या 748 तक पहुंच जाती है। 748 यानी साढ़े सात सौ। ये अभी जो अमेंडमेंट आया है इसके पहले का रिकॉर्ड है, मतलब ये 2017 का रिकॉर्ड है। 2017 के बाद कितने जनजाति समूह एसटी में शामिल हुए हैं उनका डाटा भी ऐड करना बाकी है। अभी रिसेंट में बात करिए, छत्तीसगढ़ में 12 जनजाति समूह को शामिल करने की स्वीकृति मिल गई। झारखंड से खरवार, भोक्ता, पुरान समेत 10 जनजाति समूह को स्वीकृति मिल गई। अभी फिर ये सितंबर का बात है कि चार स्टेट्स के, वही जो मैंने आपको गिनाया, छत्तीसगढ़ के 12, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका और तमिलनाडु, ये चार स्टेट्स के और भी जनजाति समूह को शामिल करने की स्वीकृति मिल चुकी है। अब ये भी शामिल होंगे तो ऑफ कोर्स जो डाटा है वो बढ़ेगा। आप यहाँ पे ये बताइए, ये इसके शामिल करने का क्राइटेरिया क्या है? इसका विधान है, संस्था है, उनके कुछ नियम कायदे, उनके पॉइंट्स हैं। उन पॉइंट्स के ऊपर जो अर्हता पूरा करता है उनको शामिल किया जाता है। सिंपल सी बात है। शामिल करने की प्रक्रिया क्या है, नहीं है, वो लोकुर कमेटी का बार-बार उदाहरण दिया जाता है, उनका भी जिक्र है। उनके बाद भी समय-समय पे कुछ ना कुछ चेंजेस होते रहे हैं। ये 2017 का मैं दिखा रहा हूँ, उसमें कुछ पॉइंट्स आपके लिए क्लेरिफाई कर देता हूँ जिसके ऊपर आप ज़्यादा प्रश्न उठाते हो।
शामिल करने को लेके और उन्हीं शामिल करने के बिंदुओं को ही ध्यान में रखते हुए नवीन जनजातियों को एसटी में शामिल किया जाता है। तो आपकी यहाँ ये भोथरी थ्योरी नहीं चलेगी कि पैदा नहीं किया जा सकता, पैदाइशी होते हैं। संख्या 212 से बढ़ के 700 प्लस हो गया, 500 से ऊपर ट्राइब आज सम्मिलित हो चुके हैं और आप बताते कि पैदा नहीं किया जा सकता। ये 500 से ज़्यादा कहाँ थे, किधर थे, जिनको आज और अभी तक इतने समय काल के दौरान में विभिन्न समय काल में लोगों को ऐड करता जाता रहा। ये 700 से ज़्यादा अभी ऐड हुए हैं, इनका कहीं विरोध प्रदर्शन हुआ, किसी स्टेट में हुआ, किसी ने किया? लेकिन जब कुड़मी कर रहा है अपने आधार के साथ में और राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बिंदुओं के आधार पे, उनके ट्रेट्स के आधार पे अपनी बात रख रहे हैं, तो संबंधित संस्थाओं को काम करने दीजिए। आप इसमें अड़ंगा क्यों लग रहा है? आप ये क्या ऑथराइज्ड पर्सन है, ऑथराइज्ड अथॉरिटी हैं, संस्था है जो आप सवाल कर रहे हैं? और जब सवाल कर रहे हैं तो क्या आप राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अधिकारियों से बहुत ऊंचे उठ चुके हैं? आपके इसी छोटे छोटे चीज़ों को लेके मैं आपके बीच में पॉइंट्स को क्लियर करना ही चाहता हूँ। जो शामिल करने के ट्रेड्स है, मैं उसको जो हाईलाइट किया हूँ, आप ज़रा उनको देखिए। सारे चीज़ आप यहाँ देख पा रहे होंगे, लेकिन मैंने जिसको मैं मार्क किया हूँ उसको ज़रा पढ़ के सुना देता हूँ। Autonomous religious beliefs and practices where the traditional magico religious functionaries are from the community, though, ये वाला गौर करिए, though practicing Hindu way of life would not be a bar. पे क्या कहा जा रहा है कि ट्रेडिशनल बिलीफ्स यानी कि परंपरागत आपके रिलीजियस बिलीफ होने चाहिए जो पीढ़ियों से चले आ रहे हैं। लास्ट में क्या ऐड किया हुआ है कि अगर आप हिंदू प्रैक्टिसिंग वे में भी जीते हैं तो ये आपके जनजाति के शामिल होने के अर्हता में कोई बार नहीं है, कोई बैरियर नहीं है, कोई अवरोध नहीं है, कोई बाधा नहीं है। आप इस पॉइंट्स को चैलेंज करिए राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग में कि इस चीज़ को क्यों ऐड किया गया। इसी चीज़ को लेके आप लोग ज़्यादा उछल कूद करते हैं ना कि कुड़मी लोग हिंदू बिलीफ्स को मानता है।
और मैं केवल यहीं अभी नहीं रुकूंगा, अब ब्राह्मण पुरोहित ये वो क्या क्या चीज़ का उदाहरण दे देते हो, मैं सारे पॉइंट्स आपको जिन जिन बिंदुओं पर आप बात करते हो वो क्रमानुसार आपको मैं जवाब दे रहा हूँ पूरे एविडेंस और प्रूफ के साथ। आप इनको झूठला के बतला दीजिए। अगर आपको लग रहा है कि ये स्क्रीनशॉट मैंने क्रॉप करके दिया हुआ है तो इसी का मैं जो दूसरे पार्ट्स है आप उनको देखिए, नंद कुमार साय का और ये राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का है या नहीं है। आप कीवर्ड सर्च करिए, आपको वेबसाइट से ये सारे डाटा मिल जाएंगे। अभी मैं दो दिन पहले झारखंड के बड़े सामान्य है, बड़े भाई समान है हमारे रतन कुमार महतो जी, उसका कोई तो एक ट्राइबल टीवी करके है इंटरव्यू में देख रहा था। उसमें जो रिपोर्टर था बड़े जोर लगा के दबाव डाल के उनको पूछ रहे थे कि अगर आप लोग आदिवासी में शामिल हो जाइएगा तो क्या आप लोग अन्य जो आदिवासी समूह हैं उन लोगों से शादी ब्याह करने शुरू कर दीजिएगा या उनके लोगों को अपने यहाँ पे आप सगे संबंधी बनाना शुरू कर देंगे। ये चीज़ भाई बड़े हमें हास्यास्पद लगती है। कहाँ से कहाँ से पढ़ के आते हैं आप लोग? ये बुद्ध के बहुत अनुगामी है क्या आप लोग? तो बुद्धत्व को प्राप्त हो जाते हैं आप लोग, एक विशिष्ट प्रकार के ज्ञान की बारिश होती है, आप सराबोर हो जाते हैं कि भैया अगर आदिवासी में शामिल हो तो वो आदिवासी समूह से शादी करना पड़ेगा। ये ये किसी ये यार उनके जो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के जितने ट्रेड्स हैं उसके पॉइंट्स में कहीं लिखा हुआ है क्या ये होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? एकदम ये एकदम मैंडेटरी है ये। इसमें भी आपको एक साफ आपको मैं बता रहा हूँ, उसी में लिखा हुआ है कि अनुसूचित जनजाति होने के लिए क्या पॉइंट्स है, क्या होने चाहिए, पॉइंट्स नहीं क्या होने चाहिए जो हमेशा दृष्टिगोचर जो होता है। इसमें बड़ा ध्यान से आप पढ़िए। वो पत्रकार महोदय अगर सुन रहे होंगे तो इन बातों को जरा अपने मगज में घुसा ले कि आप अगर जनजाति से रिलेटेड कोई सवाल पूछते हैं तो आप खुद पहले क्लियर हो जाना चाहिए, ना कि सोशल मीडिया पे कुछ जो बात बोली जाती है उसको पकड़ के आप सवाल जवाब करने लगा जोर दे के सवाल करना शुरू करिए। आप पहले नियम कायदे पढ़ के आइए। आपको छोटा सा एक जनजाति का जो सबसे बेसिक सा जो कंसेप्ट होता है वो सभी जनजाति समूह में आपको मिलेगा। वो क्या होता है मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ, तो ध्यान से सुनिए। पॉइंट है ग्रुप एंडोगेमी क्लैन एक्सोगेमी। इसका मतलब क्या होता है आप समझ रहे हो? ग्रुप यानी समूह, समुदाय, इंडोगेमी मतलब अपने समूह के अंदर ही शादी करना, क्लैन एक्सोगेमी मतलब अपने क्लैन के बाहर, क्लैन मतलब क्या? वंश, गोत्र, गोष्ठी, मुंडारी में किल्ली, संथाली में परिस, कि अपने गोत्र के यानी सगोत्रीय विवाह वर्जित होना चाहिए। ये सभी जनजाति समूह में पाया जाता है और सभी जनजाति समूह के अपने नियम कायदे होते हैं, अपने प्रथागत नियम तय किए होते हैं। आप किसी के साथ कंपेयर नहीं कर सकते कि मुंडा में ये होता है, उरांव में ये होता है, हो में ये होता है, खड़िया में ये होता है। अरे सबके बिलीफ्स अलग हैं, तभी तो अलग हैं। हम अपने कुड़मी समुदाय का जो हमारा ग्रुप है, समुदाय है, मैं उस एंडोगेमी को मैं मानता हूँ और हम सभी को दृष्टिगोचर होता है। मैं केटीआर हूँ, मैं किसी दूसरे केटीआर से शादी नहीं कर सकता। इसका मतलब क्या हुआ? क्लैन एक्सोगेमी का हम पालन कर रहे हैं। क्लैन इंडोगेमी नहीं होता है कि हम सगोत्रीय विवाह करें। हम कुड़मी में ही शादी करेंगे, लेकिन किससे? जो हमारे अन्य 80 जो गोष्ठी है उनमें करेंगे। तो हम क्या होगा? ग्रुप एंडोगेमी मतलब अपने समूह के अंदर ही, यानी आप समझ लीजिए कि आप ये सिंपल चीज़ समझ लीजिए, एंडोगेमी का मतलब ग्रुप एंडोगेमी, हम अपने अंदर शादी करेंगे, जो हमारा कुड़मी का जो एक पूरा सर्कल है उसके बाहर नहीं जा सकते। और क्लैन एक्सोगेमी मतलब हम अपने गोत्र में शादी नहीं कर सकते, हमें कुड़मी के अंदर पूरा ग्रुप के अंदर जो 80 अन्य गोत्र हैं, गोष्ठी हैं, उनमें शादी कर सकते हैं। तो ये बेसिक ट्रेट्स है, हम इस चीज़ को स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं। अगर इसके बाहर कोई जाता है उसके लिए दंड निर्धारित भी है। अब हमारे कुड़मी का वो वजह है कि दूसरे जाति वर्ग से शामिल करने पे संपत्ति पे क्या अधिकार होता है, उनका सामाजिक तौर पे स्थिति क्या होती है, एक्सेप्टेंसेंस क्या है, क्या आप में अन्य जनजातियों में ये सब दिखाई नहीं देता है? पता करिए। आप ये थोपने वाले कौन होते हैं कि भाई हम हो जाएगा तो ये शादी करना ही पड़ेगा? हमारे अपने नियम हैं, हमारे अपने ट्रेड्स हैं, हम इसको फॉलो करेंगे, इसके लिए स्वतंत्र है। और इस स्वतंत्रता को जितने भी संविधान के सेफगार्ड्स हैं वो हमें सेफगार्ड प्रदान करते हैं। ये बेसलेस बातें आप ना करें, ऐसी बेहुदा सवालें बिल्कुल शोभा नहीं देती। आप बेसिक चीज़ पहले पढ़ के आइए। तीसरा चीज़ जो ये लोग बहुत ज़्यादा बोलते हैं वो क्या बोलते हैं आदिवासी में आना है तो तो गाय और सुअर खाना पड़ेगा। ये भी बड़ा क्या, किस टाइप का, किस जगह पे, किस माहौल में लोग रहते हैं और क्या पढ़ते हैं, कौन इसके मगज में इन बातों को ठूसा जाता है कि भाई आप गाय और सुअर खाओगे तो ये खान पान के मामले में आदिवासी को डिफाइन किया जा सकता है। बड़े आश्चर्यजनक की बात है। जो आदिवासी समुदाय में रहते हैं उसका सबसे बड़ा जो ट्रेट होता है वो होता है आपका टोटेम। आप टोटेमिस्टिक हो या नहीं हो, आपकी जो गोष्ठी है, गोत्र है, वो पशु पक्षी या प्राकृतिक चीज़ों से संबंधित है या नहीं है। यार कुर्मी पकड़िए, मुंडा पकड़िए, संथाल, उरांव किसी को पकड़िए, अगर किसी का गोष्ठी किसी संबंधित जानवर से है तो उस जानवर को ना वो खाते हैं ना नुकसान पहुंचाते हैं। उदाहरण के तौर पे आपको बता रहा हूँ, कछुआ है हम लोग का गोष्ठी, उरांव में कच्छप है। जरा ये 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 जो अगर कोई कच्छप भाई साहब है उनको बोलो कि भाई आप ये कांच खा सकते हैं क्या? हम तो खा सकते हैं, हम केटीआर हैं, हम खा सकते हैं। उनको तब आदिवासी से मानने से इनकार कर दीजिएगा कि ये क्या बैरियर हुआ क्या? तब आप क्या बोलेंगे कि नहीं भाई हमें तो किसी एक चीज़ को मार के नहीं खाना का अलाउड है, हमारा बिलीफ है। अच्छा, यहाँ पे बिलीफ है कि आपको कांच नहीं खाना है, ये डिसाइड कौन किया है? आपके ट्राइब ने किया है, इसलिए आप फॉलो कर रहे हैं, बराबर। और दूसरे लोग खाएंगे तो आप उसको रोकने तो नहीं जाइएगा, उसको बोल सकते हैं, या वो आदमी आपको बोल सकता है कि भाई आप कांच नहीं खाते, आप तो ट्राइब हो ही नहीं सकते। अरे आप जहाँ से बोल रहे हो झारखंड से ही, यार हमको ना एक बढ़िया से कुकुर का रेसिपी बना के दे दो आप, क्योंकि ये, ये भी बड़ा बेसिक गुण है कि नॉर्थ ईस्ट के इलाके में जाइएगा तो कुकुर वहाँ का डॉग मीट बहुत ज़्यादा फेमस है। आज तक हम बहुत सारा यूट्यूब पे रेसिपी चैनल देखे हैं, बहुत सारा फूड ब्लॉगर देखे हुए, बहुत जगह रांची में बहुत सारे खाना वाना बनते हैं। अम्बा एजम करके कुछ रेस्टोरेंट है रांची में, ज़रा इसको मेनू बताइएगा कि कुकुर का रेसिपी है क्या, हमको खाना है। झारखंड के सोकल आदिवासी लोग कुकुर रेसिपी कैसे बनाते हैं? आपको बुरा लग रहा है कि हमको कुकुर खाने के लिए बोल रहा है? क्यों भाई, ये तो नॉर्मल सी बात है ना। आप गाय की बात करते हो, सुअर की बात करते हो, कुकुर भी तो होना चाहिए। नॉर्थ ईस्ट वालों को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप उनको बोल दीजिएगा कि, या वो आपको बोल सकते हैं कि आप लोग कुकुर नहीं खाते, काय का आदिवासी हो। जरा सोच समझ के बोलिए खान पान के ऊपर।
क्या केवल झारखंड में आदिवासी ग्रुप रहते हैं? ये जो खाते पीते हैं इन्हीं के ऊपर सबको फॉलो करना चाहिए, लिया हुआ है क्या? राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग केंद्र सरकार के द्वारा जो निर्धारित नियम किए गए हैं वो झारखंड के लिए अलग है, उड़ीसा के लिए अलग है और बाकी राज्यों के लिए अलग है। उसमें खान पान को शामिल किया जा सकता है क्या भाई? कहाँ से पढ़ के आते हो? ये सेंट जेवियर, सेंट पॉल जैसे स्कूल्स में आपको ये बताया जाता है क्या? क्योंकि वहाँ पे तो भैया सुअर और गाय का बैरियर नहीं है, यही बात ना। क्या आप लक्षद्वीप के जो आदिवासी समूह हैं उनको आप ये बोल सकते हैं? जम्मू कश्मीर में जो आदिवासी समूह हैं उनको आप ये बोल सकते हैं कि आप सुअर खाइए? लद्दाख में बौद्ध संप्रदाय वाले के जो लोग हैं उनको आप बोल सकते हैं कि आप गाय, सुअर या किसी प्रकार का मीट खाइए? सवाल उठा सकते हैं, सवाल आपसे। आप लक्षद्वीप में जाके बोलिए ना कि सुअर खाना भाई साहब तो आदिवासी है नहीं, समुंदर में फेंक के मार देंगे। अरे हम आपको समुंदर नहीं भेज रहे, झारखंड में आप देखिए ना, आप जो ये टाना भगत लोग हैं उनको आप लहसुन खिला के दिखा दीजिए तो फिर देखिए आपको क्या रिएक्शन मिलता है। बोल सकते हो? क्योंकि टाना भगत जिस जनजाति समूह से संबंध रखते हैं वही जनजाति समूह के लोग उल्टे पुल्टे प्रश्न पूछते हैं या ऐसे उठाते हैं। अरे पहले आप खुद के घर पे देखो, Saint Xavier, Saint Paul, Saint Mary, ऐसे पता नहीं यूरोपियन कंट्री के जैसे स्कूल खोल कर रखते हैं और ऐसी आपके माइंड में चीज़ें भरी जाती है कि इसके लिए ये खाना चाहिए, उसके लिए वो ना खाना चाहिए। सुअर की बात करेंगे तो फिर पंजाब के लोगों को सब आदिवासी घोषित कर दो भाई। सबसे ज़्यादा वहाँ पे सुअर पालन होता है, सबसे ज़्यादा सुअर के जो मीट कंजप्शन है वो वहीं पे होता है। क्राइटेरिया में बैठा दीजिएगा उसको। झारखंड में फिर बात करेंगे, संथाल परगना चले जाइए, सफा होड़ लोगों को, सफा होड़ लोगों को जरा ये, ये देखिए उनकी फोटो है, और आपको पता नहीं, शायद आपको पहली बार इनका नाम पता चल रहा होगा कि संथाल में एक जो समूह है सफा होड़ का, मतलब तो पवित्र होड़ माने मनुष्य, पवित्र मनुष्य। सफा होड़ को आप जाके बोलिए कि मीट खाना है भाई साहब आपको, जनेऊ की भी बात करता है, जरा जनेऊ का भी देखिए, टाना भगत में वो, वो चीज़ आपको दृष्टिगोचर होगा। खान पान की बात कहाँ से आ जाती है भाई साहब आपकी? बेसलेस बात कहाँ से, क्या, कहाँ से सीखते हैं आप लोग ये सब ऐसे बेसलेस बातें, आधारहीन बातें लोगों को गुमराह करने के लिए? तुम्हारे लिए एक टास्क है, वो कुकुर का रेसिपी किसी भी यूट्यूब चैनल पर आपको चाहिए झारखंड के आदिवासी द्वारा सो कॉल्ड, देखना है कैसे कुकुर बनाते हो, कैसे मारते हो, कैसे फ्राई करते हो, कितने प्रकार से कुकुर बनाते हो, फ्राई करते हो, ग्रेवी करते हो, सूखा करते हो या लटका झटका के खाते हो प्रिमिटिव स्टाइल में। हमको चाहिए, क्योंकि रांची हम जाते हैं तो बहुत कुकुर घूर रहे होते हैं, आवारा कुत्ते हैं ऐसे हमारे पीछे दौड़ जाते हैं। मतलब कभी कभी उधर रांची की गलियों को पार करना मेरे लिए मुश्किल होने लगता है। दिखना मांगता है। ये चटनी उटनी का बात मत करिए, ऐसा ऐसा खाना था हमको कुकुर का चाहिए। आप सब खा सकते हो, कुकुर का रेसिपी चाहिए हमको। जब चाइना के लोग सूप बना के खा सकते हैं, नॉर्थ ईस्ट के लोग खा सकते हैं, तुम क्यों नहीं खा सकते? आखिर खाया तो जाता है ना भाई साहब, बनाना है। जब आप इस सब का बात करेंगे, गाय का एंगल इसलिए घुसाया जाता है, इसकी मानसिकता को देखिए कि किस इंस्टीट्यूशन इनका एटीट्यूड दिखाता है। गाय का बात क्यों घुसाते हैं ये लोग? सुअर की बात बाद में करेंगे, गाय की बात पहले करेंगे। मानसिकता झलकती है। नहीं तो हमारे कुड़मी घरों में जाइए, रेत पूजा में सुअर काटा जाता है। और अभी रिसेंट में पता करिए कि सुअर मीट कंजप्शन किन के एरिया में ज़्यादा होता है। It's your task. तो अब आदिवासी पैदा किया नहीं जा सकता, पैदाइशी होते हैं, बात ख़त्म हो गई। खान पान का एंगल ख़त्म हो गया, आपस में शादी ब्याह का मामला ख़त्म हो गया। चौथे पॉइंट पे आते हैं, हिंदू धर्म को मानने वाले लोग हैं, हिंदू होते हैं। आपका आंशिक जवाब ऊपर मिल चुका है, जो मैंने आपको बताया कि Hindu belief would not be a bar, मतलब आपका बैरियर नहीं है आपके जनजाति होने में। बाकी ट्रेड्स को देखा जाएगा और उसमें फुलफिल होते या नहीं होते ये हमारे समाज पे छोड़ दीजिए, संबंधित संस्थाओं के ऊपर छोड़ दीजिए। अब मैं इसी के ऊपर अगला मेरा पॉइंट रहेगा। अभी जो झारखंड में शामिल किए गए जो ग्रुप है, मसलन पुरान, तामड़िया, भोक्ता, पटबंदी, दौलतबंदी, खेरी, मंझिया, गंझू, ये समेत दस नाम है। आप चेक कर सकते हैं, न्यूज़ की बात है, रिसेंट की बात है। इनके जो रिपोर्ट राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग में गए थे, इसको आपको पता है, जरा चेक करिए। मैं कुछ कुछ पॉइंट्स, ये भी कोई फर्जी नहीं बोलेगा कोई। उस वक़्त आपके रामेश्वर उरांव जी अध्यक्ष थे राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के, रिपोर्ट वही है। इसमें खरवार का मैं रिपोर्ट आपको पढ़ के सुना रहा हूँ जरा, और आपके डिस्प्ले भी हो रहा है, जरा देखिए। धार्मिक स्थिति, खरवार जाति की सभी उपजातियां मुख्य रूप से हिंदू धर्मावलंबी है। कुछ जनसंख्या जनजाति बहुल क्षेत्रों में निवास करती है। धार्मिक अनुष्ठान के विधि विधान जनजातीय परंपराओं पर आधारित है। जन्म संस्कार, खरवार भोक्ता के उपजाति देशवारी, द्वालबंदी, पटबंदी, खैरी, सूर्यवंशी तथा मझिया एवं गंझू हिंदू धर्म से प्रभावित हैं तथा इसके अनुरूप अपने सभी संस्कारों को पूरा करते हैं। उपर्युक्त सभी उपजातियां हिंदू धर्म के अनुरूप ही बच्चा जन्म के पूर्व एवं बाद में भी देखभाल करते हैं। गर्भवती महिला को उस अवधि में कुछ निषेध भी रहता है। बच्चा जन्म के समय परंपरागत स्थानीय दाई का सहयोग लेते हैं। प्रसव के बाद परंपरागत दाई की छठी संस्कार होने तक बच्चा जच्चा दोनों का देखभाल करती हैं। इसके बदले उसे कुछ अनाज, कपड़ा एवं नगद रुपये भी पारिश्रमिक के रूप में दे दिए जाते हैं। सतैसा जाने पर भी पिता अपने पुत्र को नहीं देखता है। इस अवसर पर अपने संबंधियों को भोजन वगैरह कराने की भी व्यवस्था की जाती है। छठी संस्कार, खरवार के उपजाति देशवारी, पटबंदी, द्वालबंदी, सूर्यवंशी, खैरी तथा मझिया में छठी संस्कार अपने पुरोहित के निर्देशानुसार शुभ मुहूर्त देखकर मनाया जाता है। फिर आगे क्या होता है, खरवार की उपजातियों में मुख्य रूप से दुर्गा पूजा, दिवाली, होली एवं रामनवमी के साथ साथ सरहुल, करबा, नवाखानी, सोहराय, खरियाली पूजा एवं जितिया जैसे पर्व त्योहारों को मनाते हैं। मरण संस्कार में क्या लिखा गया है, देखिए रामेश्वर उरांव जी का अधोहस्ताक्षरित मोहर के साथ है। बताया गया कि खरवार जाति की सभी उपजातियों में मरण संस्कार के विधि विधान पूर्ण रूप से हिंदू धर्म पे आधारित है। अर्थात किसी व्यक्ति की मृत्यु के पश्चात शव का प्रायः दाह संस्कार किया जाता है। मरण संस्कार हिंदू विधि विधान से होता है। आगे क्या होता है देखिए इसी स्क्रीनशॉट में। साथ ही सगे संबंधियों का भी नाई द्वारा बाल नाखून कटाया जाता है, धोबी कपड़ा धोता है। ग्यारहवें दिन अपने पंडित, ब्रैकेट में लिखा है ब्राह्मण एवं नाई के सहयोग से पिंडदान किया जाता है और बारहवें दिन अपने पंडित को भोजन कराया जाता है, जिसे ब्राह्मण भोज भी कहा जाता है। आप लोग जो प्रश्न कर रहे हैं, ये खरवार लोगों को जो इसकी आठ उपजातियां शामिल हुई हैं, इनको बाहर निकालने के लिए आप लोग कब आंदोलन कर रहे हो, कब सड़कों पर उतर रहे हो, जरा ये बताओ। और खरवार को लेकर आप जरा और सर्च करिए, ये क्षत्रिय हैं, सूर्यवंशी है, राम जी से सीधा इनका संबंध है।
और बिहार के क्षत्रियों के साथ में इनके वैवाहिक संबंध भी हैं। हमारा तीन आदमी गया वहाँ, बोलता जनेऊ धारण कर लिया, क्षत्रिय बन गया। यह वैवाहिक संबंध स्थापित है। एक साम्राज्य टाइप का खरवार लोगों का, सूर्यवंशी सीधे राम से संबंध रखते हैं, जन्म मरण और वैवाहिक चीज़ों में पंडितों के द्वारा सारे कार्य संपन्न किए जाते हैं। कहाँ गई आपकी मान्यता? इसे जो आप बोलते हो, कहाँ आपकी बातें फिर बैठ रही है? चलिए मैं यहीं पे आप ही रुकता हूँ। छत्तीसगढ़ में बारह जनजातियाँ अभी शामिल हुई है, जिसको भी लोकसभा में अभी जस्ट पिछले महीने के बाद सितंबर बारह जनजातियों को जो लिस्ट दी गई थी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा, वो लोकसभा में पारित हो चुकी है और ये पारित हो गया, निश्चित रूप से सभी शामिल हो जाएंगे। इनके मैं नाम गिनाता हूँ: भरिया, भूमिया, पांडो, धनवार, गदबा, गोंड, कोंद, कोड़ाकू, नागेसिया, किसान, धनगढ़, सवर और बिंझिया। बिंझिया ये आप इसे शायद परिचित होगा क्योंकि झारखंड और उड़ीसा में इनको जनजाति का दर्जा प्राप्त है। बिंझिया को अभी तक छत्तीसगढ़ में प्राप्त नहीं था, झारखंड से ही सटा राज्य। यहाँ पे एसटी है, वहाँ नहीं है, उड़ीसा से भी सटा हुआ है। तो दोनों जगह पे ये समुदाय बिंझिया यहाँ पे एसटी है, वहाँ पे नहीं था। इस बार सिफारिश की गई है। और अभी छत्तीसगढ़ में राजनीति इसी के ऊपर हो रही कि बारह जनजातियों को जो शामिल किया गया, इस पर चूँकि अब दोनों जगह अपोजिट पार्टियां हैं तो श्रेय लेने का होड़ लगा हुआ है। भूपेश बघेल बोलते हैं हमारे चलते हुआ है, केंद्र बोले अगर हम नहीं होते तो तुम कर देता क्या? तो भाई होड़ लगी हुई एक दूसरे का करने के लिए। तो ये होड़ की हम बात नहीं करते हैं, हम बात करते हैं बिंझिया के बारे में। और जहाँ पे पहले से सम्मिलित है, यहाँ शामिल हो उसकी बात नहीं कर रहे, जो पहले जहाँ से सम्मिलित है यानी उड़ीसा का, तो उड़ीसा गवर्नमेंट के साइड से ही उनका इनके ऊपर जो स्टडी हुआ है, आपको उसके कुछ स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ और उसके बारे में क्या लिखा गया है वो मैं आपको, ये आप स्क्रीन में देख पा रहे होंगे, मैं उसको पढ़ के सुनाता हूँ क्या लिखा हुआ है। The Binjhiyas claim themselves superior to other tribes and claim the status of a clean caste in the local social hierarchy, next to Brahman and Gosai and equal to the Rajputs. <clears throat> However, they accept water from Brahman, Gauda, Bhunia, Bhokta, Agaria and Rautia. But the Binjhia women do not take cooked food from any other caste except Brahman caste.
Sometime they enter into the bond of ritual kinship such as a dharam bhai with members of other communities irrespective of their social status. Orissa के लोग हैं, क्या बोल रहे हैं कि इनके आसपास जितने भी लोग रहते हैं ना, ये उनसे अपने आप को सुपीरियर समझते हैं, क्लीन कास्ट मानते हैं, राजपूत से अपने आप को जोड़ते हैं। ये दूसरे हाथों के दिए हुए पानी को ग्रहण नहीं करते। पुरुष तो कुछ कर लेता लेकिन महिलाएं नहीं ग्रहण करती हैं। ये इसी संदर्भ में कुछ कुछ कुड़मियों को लेकर ऐसी बातें बोली जाती है। आपके बगल में उड़ीसा है भाई साहब, बिंझिया के बारे में रिपोर्ट के कोई बोलेगा नहीं, इसलिए मैंने देख लीजिए मार्क जो किया हुआ है किनका रिपोर्ट है और वो किस पोस्ट पे है, इसी पॉइंट पे आप लोग बोलते हो ना। अब चलिए छत्तीसगढ़ की बात हो गई, अब आपको थोड़ा सा और आगे ले जाते हैं। उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में गोंड कुछ जिलों में पहले से थे एसटी, लेकिन तेरह जिलों में गोंड लोग एसटी में नहीं थे, एससी में थे, अनुसूचित जाति में थे। इन तेरह जिलों में गोंड समेत गोंड के जो पांच उपजाति हैं, पांच उपजाति का नाम सुनिए: धुरिया, नायक, ओझा, पठारी, राजगोंड। ये राजगोंड के बारे में ज़रा पता करिए, इनके कहाँ कहाँ शासन चलते थे और ये अभी तक एससी में क्यों थे, किस आधार पे थे, और अभी इनको एससी से उठा के लगभग पाँच लाख से ऊपर इनकी आबादी है, एसटी में डाला गया। और इनका भी श्रेय लेने की होड़ चल रही, चूँकि अब दोनों जगह बराबर है तो वही बोलता है कि हमने तो पहले करा हुआ था, हमने अपने वादा पूरा कर दिया। तो ये गोंड के और गोंड समेत इनके पांच जो उपजातियां हैं इनको एसटी में शामिल किया गया। एससी में थे तो क्यों थे, इनका रिलीजन बिलीफ्स जाके देखिए, इनका सेपरेट लैंग्वेज है क्या कोई, इनका अब रिपोर्ट जाके पढ़िए, ये लिखा हुआ है। किसने अपनी लैंग्वेज भूल चुके हैं, कोई बोलता नहीं, सब हिंदी बोलता है, खड़ी लैंग्वेज जो उधर का है वो बोलते हैं। They have not their own distinct language, they have forgotten the language. कहाँ है सामाजिक और रिलीजियस, सामाजिक और धार्मिक रूप से इनके ट्रेड्स तो देखिए, फिर बात करिए। तो भाई आपके जो सवाल है, <clears throat> आदिवासी पैदा नहीं किया जा सकता, पैदाइशी होते हैं, सुअर गाय का मीट खाना पड़ेगा, आपस में शादियां करनी पड़ेगी, आप अपने आप को ऊंचा मानते हो, ये मानते हो, सारा पॉइंट्स कवर हो गया। और लास्ट पॉइंट जो अभी आप लोगों को भी बोलने वाला हूँ, वो भी ज़रा गौर करिए। ट्राइब पैदा नहीं किया जा सकता। आपको पता है इस देश में डी नोटिफाइड ट्राइब कितने हैं, और उनको डी नोटिफाइड यानी D N T S T S T का पूरा आप लोग जमूरा लगा के रखते हैं। D N T D notified tribe, S N T semi nomadic tribe, N T nomadic tribe. इन लोगों का समूह और इसकी संख्या कितनी है भारत में आप लोगों को पता है? आप लोगों के लिए आज के लिए टास्क रहा कि D N T, S N T और एन टी इनके बारे में आप पता करिए। और जो जो सो कॉल्ड एस टी हैं वो पी टी यानी प्रिमिटिव ट्राइब के ऊपर या उनके लिए आप लोग क्या कर रहे हो, उनके लिए आप क्या छोड़ रहे हो, और आपका जो कैटेगराइजेशन संविधान के द्वारा किया गया है एसटी के रूप में, उनमें ये डीएनटी, एसएनटी और एनटी कहाँ फिट बैठते हैं। रिसेंट के ही सभी बातें हैं, आप इनके बारे में पता करिए। इनकी आबादी 10 करोड़ से इनकी आबादी ज़्यादा है और ये अभी तक भी भारतीय संविधान के अनुसार इनको कायदे से कोई सुविधा नहीं मिली हुई है। ये आपके जैसे विलेज सेटलमेंट नहीं कर पाए हैं अभी तक, कहीं एक जगह ठहर नहीं पाए हैं, आपके जैसा किसी इंस्टीट्यूशन में जाके बढ़ चढ़ के हिस्सा नहीं ले रहे, अभी भी वो लोग दूर हैं। अगर आगे बात बढ़ती है तो ये लोग अंग्रेज के ज़माने पे क्रिमिनल ट्राइब्स थे और इन क्रिमिनल ट्राइब्स को 31 अगस्त उन्नीस सौ बावन को इनके ऊपर क्रिमिनल का तमगा हटा के इनके बारे में क्या बोला जाता था कि पैदाइशी क्रिमिनल होते हैं, इतने बड़े दाग धब्बे के साथ वे जन्म लेते थे कि हम पैदा हुए अपराधी हुए, क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट उसके ऊपर लग जाता था। उनको आज़ाद भारत में भी कब बोला गया, सैंतालीस में आज़ाद हुआ, लेकिन 31 अगस्त 1950 को डी नोटिफाइड ट्राइब करके इनका नाम दिया गया और हैबिचुअल ऑफेंडर एक्ट किया गया, लाया गया एक बिल। लेकिन आज तक इनको S T, S C, O B C इनके अंतर्गत इनको प्लेसिंग नहीं किया जा सका है। तो सही मायनों में अगर भारत की आप भला चाहते, भारत की जन की भला चाहते हैं तो आप वो करिए। अगर आपका विरोध ऐसा है तो आप इनके बारे में भी सोचिए, और इनके बारे में भी सरकार बहुत सोच रही है और आगे चल के बहुत कुछ परेशानियां आने वाली हैं। तो जो सो कॉल्ड आदिवासी हितैषी है उनका D N T, S N T और एन टी के बारे में क्या ख्याल है?
किन्हें अधिकार मिलना चाहिए, किन्हें सुविधाएं मिलनी चाहिए, कौन इसके लिए हकदार है। आप 75 सालों से ले रहे हैं, हम नहीं ले रहे हैं। हमें तो जिस कैटेगरी में रखा गया उसको पता नहीं चलता कि भैया हमको दिया क्या जा रहा है। That's are not the issue. आज मुझे जो कवर किया गया था ये मैं किसी अन्य वीडियो में भी आप लोगों के बीच में आ जाऊंगा, लेकिन आप जो ये फालतू आलतू की जो बातें करते हो, शादी ब्याह की, खाने पीने की, और ये जो सब चीज़ें बोलते हैं कि हिंदू धर्म, ये धर्म, मैंने आपको सारी चीज़ बता दिया है। आप क्रॉस वेरिफिकेशन करिए और ये चीज़ों को एकदम निष्पक्ष और बिना बायस्ड हुए चीज़ों को विश्लेषण करिए। अगले आपके कमेंट के आधार पर ही आपको जवाब मिलेगा। और बहुत सारे कमेंट्स हैं जिनके ऊपर वीडियो मैं बना सकूँ, जो देखिए अब वीडियो का जो सिरा है बहुत लंबा हो चुका है। अब इस वीडियो में आई कमेंट के आधार पे और जहाँ की जगह पे जहाँ पे डिस्कशन वगैरह करता हूँ उनके आधार पे फिर प्रूफ के साथ में नई वीडियो के साथ में आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार, जोहार, जय हिंद, जय झारखंड।